Hello friends, welcome to my channel cooktuber Sara. तो मैं लेकर आ गई हूँ एक और डिलीशियस सी chole की रेसिपी। chole की काफ़ी सारी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर हैं, पिंडी chole हैं और भी कई तरह के chole भटूरे के साथ भी मैंने chole बनाए थे। तो कई सारी रेसिपीज़ हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में भी सबका लिंक मिल जाएगा, ऊपर मैं आई बटन पे भी डाल दूँगी। बाकी ये जो chole हैं ना, तो इसकी स्पेशलिटी क्या है कि ये chole ना आप पंद्रह मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। ट्रस्ट मी, टाइम देखकर ना आप पंद्रह मिनट में इसको बना लेंगे। तो चलिए इसको पहले बनाना शुरू करते हैं और बीच में मैं आपको बताती हूँ, लेकिन आपको ना स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, तभी आपके पंद्रह मिनट में chole बन पाएंगे। तो chole मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। अब साथ में मैंने क्या किया, एक भगोने में ना ऑयल डाला है, ये मैंने सरसों का तेल डाला है तीन से चार टेबल स्पून, और इसमें मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज को ना बिल्कुल फाइनली स्लाइस करके डाल दिया है और इसको हमें हल्का सा कलर चेंज होने तक पका लेना है। देखिए स्टेप बाय स्टेप मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि हमें पंद्रह मिनट में अपना खाना बना के रेडी भी करना है, तो हमें ना दो तीन चीज़ें इकट्ठी करनी पड़ेंगी, तभी हमारे पंद्रह मिनट में chole जो है बनकर तैयार होंगे। तो chole इतनी जितनी देर में बॉयल हो रहे हैं ना, इतनी देर में मसाला जल्दी से तैयार कर लेते हैं। तो जैसे हमारे प्याज हल्का सा कलर चेंज हुआ है, मैंने यहाँ पर तीन तेज़ पत्ते डाल दिए हैं, एक चम्मच मैंने सौंफ ले ली है, वन फोर्थ स्पून दाने मेथी और वन फोर्थ स्पून यहाँ पर मेरे पास कलौंजी है। तो इस मसाले को ना अचार का मसाला भी कहा जाता है। और यहाँ पर तीन सूखी वाली मैंने खड़ी लाल मिर्च डाल दी है। बस इसको भी अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने प्याज के बाद मसाला क्यों डाला है कि अगर मैं शुरू में डाल देती ना, तो जब तक हमारी प्याज लाल होती है, हल्का सा कलर चेंज होता, मसाले हमारे जल जाते। तो हमें मसालों को जलाना नहीं है, अच्छे से फ्रेगनेंस के लिए हमने डाले मसाले। तो जैसे ही हल्के से हमारे मसालों का जो टेस्ट है ऑयल में आ गया, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया आधा चम्मच और टमाटर डाल दिया मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक बारीक स्लाइस कर लिया है। आप चाहें तो प्यूरे भी बना सकते हैं अगर आपको ज़्यादा जल्दी करनी है तो। और साथ में मैंने नमक डाल दिया प्रोसेस को जल्दी करने के लिए। बस कुछ नहीं करना है, फ्लेम को हाई ही रखना है और अच्छे से ना ये जो हमारे टमाटर है और प्याज है इसको बहुत अच्छे से भूनना है कि जब तक हमारे टमाटर जो हैं बिल्कुल गल नहीं जाते। तो बस इसमें जो थोड़ा बहुत आपको तीन से चार मिनट लग जाएंगे पकाने में। फ्लेम हाई रखिएगा, फ्लेम को स्लो हमें नहीं करना है पूरे ही प्रोसेस में, फ्लेम को हाई रखेंगे और इसको हम भूनते जाएंगे। तो ये देखिए मसाला जो है हमारा टमाटर जो है भुन चुके हैं। यहाँ पर मैंने डाल दी है तकरीबन 125 ग्राम्स के अराउंड दही, और दही को मैंने अच्छे से बीट कर लिया है। और दही आपको डालनी है स्लो फ्लेम करके, एकदम हाई फ्लेम पे नहीं डालिएगा, थोड़ी सी आप स्लो कर लीजिएगा फ्लेम को और फिर आप अपनी दही इसमें ऐड करिएगा और इसको भी अच्छे से। अब जो सबसे ज़्यादा टाइम लगता है ना वो ये मसाला भुनने में लगता है, मतलब दही डालने के बाद जो पानी रिलीज़ होता है ना, इसी में ही आपको सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा। बाकी आपके chole बहुत फटाफट तैयार हो जाएंगे। अब ये दही डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून मैंने डाला है यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर्थ स्पून यहाँ पर मैंने ज़ीरा पाउडर डाल दिया, वन फोर्थ स्पून ही गरम मसाला डाल दिया। और ये बहुत बेसिक से घर के मसाले, मतलब कुछ ऐसा बाहर से भी लाने की ज़रूरत नहीं है।
और ये chole जो है ना इतने डिलीशियस बनते हैं, बहुत ही मज़ेदार। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर पंद्रह मिनट में कोई डिश बन के तैयार हो जाए तो फिर तो क्या ही कहने। कभी कभार इतना लेट हो रहा होता है या बड़ा लेज़ी सा फील हो रहा होता है कि क्या बनाएँ, तो ये फिफ्टीन मिनट्स वाली डिश ना उस दिन आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। बस ये है कि chole थोड़े से आपको जो बॉयल होने में टाइम लगेगा वो लगेगा। तो मैंने मसाला जो है ना ढक के पकने के लिए छोड़ दिया है। जितनी देर में हमारा मसाला पक रहा है उतनी देर में मैंने क्या किया, थोड़े से chole ले लिए हैं एक मुट्ठी पर, उसमें मैंने वन फोर्थ स्पून अजवाइन और थोड़ा सा मैंने हींग डाल दिया और थोड़ा सा पानी डालकर ना ऐसा मोटा मोटा सा इसका पेस्ट सा बना लिया, मतलब चंकी सा भी होगा तो चलेगा, एकदम फाइन पेस्ट होगा तो भी चलेगा। आते हैं वापस से अपने मसाले की तरफ। मसाले को हमने ना हाई फ्लेम पे ही भूना है, लेकिन ना बीच बीच में चम्मच चलाते रहें। और साथ में मैंने डाल दिया वो जो मैंने पेस्ट बनाया था वो, और जो chole मेरे बॉयल होके रख गए थे वो मैंने डाल दिए, और साथ में मैंने डाल दिए एक से डेढ़ चम्मच कसूरी मेथी। बस जी chole ऑलमोस्ट तैयार ही हैं। देखिए कुछ भी मेहनत नहीं और कुछ भी ज़्यादा इसमें करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मिक्स कर दिया है, ग्रेवी को एडजस्ट कर लेंगे हिसाब से। और मिर्च यहाँ पर ना थोड़ी सी ऊपर से लाल कुटी हुई मिर्च डाली, उससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। तो अगर आप वहाँ पे अगर थोड़ी मिर्च कम कर सकते हैं, अगर आप तीखा कम खाते हैं तो, और अगर आप सही खाते हैं, चटपटा खाते हैं, तो फिर यहाँ पर आधा पौना चम्मच आप और चिली फ्लेक्स डाल दीजिएगा, उससे एकदम परफेक्ट मिर्च आ जाएगी। ठीक है, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। देखिए मैंने थोड़े से इसलिए पतले रखे हैं अपने chole क्योंकि मुझे आज चावल से इसको सर्व करना है। और मैंने यहाँ पर इसको सिर्फ़ और सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पे पकाया है। और ये देखिए हमारे जो है ना मज़ेदार से chole बिल्कुल बनकर तैयार है। ऊपर ऑयल भी आप देख रहे होंगे कि सरफेस आउट होने लगा है। काफ़ी सारा इसमें मैंने धनिया डाल दिया है। और ये हमारे मसालेदार chole जो हैं बनकर तैयार है। अगर आपको रोटी के साथ या पराठे के साथ सर्व करना है, आप थोड़ी देर इसको और पका लीजिए, कोई इतनी परेशानी की बात नहीं है। थोड़ी सी ग्रेवी को आप गाढ़ा कर लीजिए और रोटी या पराठे के साथ इसको सर्व कर दीजिए। मुझे चावल के साथ करना है इसलिए मैंने थोड़ी सी ग्रेवी को ना पतला ही रखा है। ऊपर से मैंने डाल दिया थोड़ा सा गरम मसाला, जो चुटकी भर गरम मसाला बाद में डालते हैं ना उसकी खुशबू ही बहुत अलग आती है। तो ये हो गया मज़ेदार से chole तैयार। कितनी सिंपल सी रेसिपी थी ना, ज़रूर से बनाइएगा और मुझे बताइएगा आपको रेसिपी कैसे लगी। Thank you for watching, like subscribe and share.